नमस्कार मैं हूनीलू तो जैसी के आशंका जताई जा रही थी कि इसरेल कब आखिर इरान पर हमला करेगा क्योंकि 25 दिन पहले इरान ने जिस तरह से अपनी मिसाइले दागी थी और इसरेल पर कई मिसाइले गिरी थी उसके बास यही का जा रहा था क्या केर वो दिन कब आएगा जब इसरेल इसको लेकर पलटवार करेगा तो कल अगर इसरेल के टाइम के अनुसार यानि समय के अनुसार बात की जाए तो रात के ठाई बजे के आसपास हमला जबर्दस तरीके से इरान पर किया गया है कितना नुकसान इसमें एरान को हुआ है किस तरीके से किन किन ठिकानों को उसने निशाना बनाया बाचुत करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़ गाए है मयंक जिस तरह से कहा ये जा रहा था बार बार की जिस तरह से एरान ने हमला किया इस्रेल जबाव नहीं दे रहा है अब तक उसने चुपी साथ रखी है बहुत सारी चीज़े बात आ रहे थी लेकिन आप जिस बड़े हमले की लगातार हम बात कर रहे थे कि वो हमला कभी भी इस्रेल कर सकता है अपनी तरफ से एरान के ओपर वो हमला हो गया कहां कहां किस तरह का नुकसान एरान में अभी जो रिपोर्ट्स आ रही है अलग-अलग इस तरसे सामने उसमें बताया जा रहा है कि इरान के करीब 20 ठिकानों पर हमले हुए हैं एसा नियॉयोफ टैम्स भी कह़रा है तो अभी जो रिपोर्ट्स हैं मीडिया में सोशल मीडिया में और जिसकी इलाका है और तेहरान इसके आस पास ये अटैक हुए है और ये अटैक जो है वो Khomeini International Airport के पास भी जो अटैक हुए जैसा की बाते सामने आ रही है और कुलमिला के जो military bases है उसी को ही निशाना बनाया गया है ये रिहाईशी इलाकों पर कोई अटैक नहीं हुआ है ऐसा अभी फिलाल जो खबरे आ रही है इरान की तरफ से इस हमले की पुष्टी कर दी गई है लेकिन एक गौर करने वाली बात ये है कि इरान का कहना ऐसा है कि इस हमले में कोई खास नुकसान इरान को नहीं हुआ है मैं रिपीट करूँ है एक बार फिर से हाँ इरान की तरफ से IRGC की तरफ से अधिकारिक रूप से बयान आ गया है ये कन्फर्म कर दिया गया है कि इसरेल की तरफ से अटैक हुआ था लेकिन इरान ने ये भी कहा है कि इन हमलों से कोई खास नुकसान नहीं हुआ मतलब आप देखिए कि जो इरान ने हमला किया था जिस तरह का जिस लेवल का अटैक इसरेल के ऊपर था ये अभी फौरी तोर पे ये उस तरह का हमला नहीं लग रहा है ऐसा इरान की तरफ से कहा गया है अब देखिए इसमें जो है नीलू हमने अपने कल के वीडियो में ही ये बात बताई थी कि अब अमेरिका के चुनाओ का इंतजार नहीं करेंगे नेतन याहूँ और पहले ही अटैक होगा और इसमें दो बात से चचचा कर रहे थे कि कभी भी कोई बड़ा हमला हो सकता है वो तह था वो जिस तरह के बयान नेतन याहूँ और गलेंट दे रहे थे उससे ये तैथा की हमला होगा और वो हमला हुआ और देखिए एक बात और इस हमले में इसरेल ने F-35 जेट्स का इस्तमाल किया है F-16 जेट्स का इस्तमाल किया है F-15 क्वारटीन का इस्तुमाल कि play गया है निटीन गाए पिन वहां negative six इसमें जो सबसे important बात समझ में निकल के बाहर आ रही है कि अभी जो लगता है उसके मुताबिक, ये हमला बहुत बड़ा हमला नहीं माना जा सकता, ये strike है, इसमें कोई दोर आए नहीं है, अभी हाला कि initial level पर ही खबरे हैं, अभी दीरे से पता चलेगा कि इरान में इसका कितन नुकसान हुआ है, लेकिन ये हमला nuclear site पर नहीं है, ये हमला किसी भी oil refinery पर नहीं है, जिसको लेकर सबसे ज़्यादा चिंता थी, और ये भी कहा जा रहा था कि हो सकता है, ये जो हमने कल चर्चा की थी, कि अमेरिका की तरफ से ये दबाव था कि किसी भी तरह से जो है, वो nuclear sites जो है, उस पर हमला ना हो, अब सवाल ये है, कि अब इरान की तरफ से क्या जवाब आएगा, ये बड़ी बात है, देखिए, इरान की तरफ से, इरान के जो military commanders बड़े हैं, उनकी तरफ से जो sources से बयान आ रहा है, इरान ने ये कहा है, कि इस हमले का जवाब दिया जाएगा और करारा जवाब दिया जाएगा, अब देखने की बात ये है, देखिए, इसको लेके अलग-अलग दो-तीन तरह की चर्चाए हैं, जैसे international media में इस तरह की भी बाते हो रहे हैं, कि हो सकता है कि इरान जो है, वो अभी जल्दबाजी में इसका जवाब ना दे, क्योंकि अमे युद्ध का रूप तुरंत ले लेगा, तो अभी इरान का इस पे retaliation क्या होगा, इरान कैसे जवाब देगा, ये इसकी नजर पूरी दुनिया पे बनी हुई है, और ये शायद आज रात तक ये बात तस्वीर सामने आए, कि देखिए, इरान ने अपनी तरफ से पूरी तय अज अपने बयान दिये, उसने हमला किया, उसके बाद उसने बयान भी यही दिया, कि देखें, लगातार इरान की तरफ से, उनकी प्रॉक्सिस की तरफ से, यानि चोटरफा हम पर हमला किया जा रहा था, और ऑक्टूबर से जो हमला शुरू हुआ था, वो रुपने का नाम क्यों नहीं हुआ, तो एक तरह से बताने की कोशिश अफ जिस तरह से आप करें कोई बड़ा हमला नहीं है, लेकिन इरान भी अगर कुछ करेगा, सपोर्ट अगर अपने प्रॉक्सिस को करता रहेगा, तो उसे भी नहीं बख्षा जाएगा, आईडिएफ ने इस तरह की बा इस तरह की बात की अब बात की अब यहीं कहा जा रहा है कि ठीक हमले से कुछ देखने वाली बात है कि अमेरिका रूस का क्या पक्ष रहता है, अभी जो बात सामने आया है कि अंटीनी बिंकन ने फोन किया है, और बात की… फिर पहली अमेरिका को बताया गया कि हमला होने वाले से नाराज भी एप जो वहां की मीडिया है, अमेरिका की वो इस बात को कह रहे हैं। मतलब आप देखिए ऐसा नहीं लगता कि इरान ने जो हमले किये थे, एक साथ दो सो मिजाइल फायर कर दी थे बैलेस्टिक मिजाइल, वो बड़ा हमला था, इसमें कोई दो राइन नहीं है, और वो जो हमले कितने फेल हुए और कितने नहीं हुए वो दरश्च बता रहे है वो मिजाइल गिरने के पूरे जो है, वो चीजे सामने थी और कितना हमला हुआ, कितना नुकसान हुआ, चीजे दीरे-दीरे करके सामने आ गई, अब ये जो हमला F-35 जेट से हुआ है, इससे कितना नुकसान हुआ है, ये अभी एक थोड़ा संधे का मुद्दा है, जिसमें पता चलेगा धीरे से इरान की तरफ से बताया जाएगा कि इसमें क्या कोई casualty हुई भी है, या नहीं हुई है, या क्या हुआ है, और बड़ा सवाल ये है कि आखिर इस हमले से इसरेल ने हासिल क्या किया है, देखिए बड़ी चीज ये है, कि क्या नेतनियाहु के ऊपर एक थेकानों पर हमले हुए है, तो क्या ये वाकई नुकसान हुआ है, ये तबाह हुए है, और देखिए अगर यहां पर ये बड़ा हमला है, जैसा कि इसरेल दावा कर रहा है, तो उसके बाद ये भी तय है, कि इरान पर पलटवार जरूर करेगा, अगर ये बैलेस्टिक मिज चाहते हैं, अगर ये बड़ा नुकसान हो रहा है इरान को यहां पर तो आप ये तैमान के चलिए, यहां से स्रेटेजी बनानी इरान चुरू करतेगा, पलटवार जपरदस्थ होने वाला है, और आज की राज जो है, वो कुछ भी हो सकता फिर से, बिल्कुल देखे हम इसी क्या हो रहा है, लेकिन आप इस्रेटी